हेलो स्टूडेंट्स, DENIL CLASSES में आपका स्वागत है। राजस्थान हाईकोर्ट में SYSTEM ASSISTANT का आपका एग्ज़ाम 18 मई आपकी एग्ज़ाम डेट आ चुकी है। आज जो मैं आपके लिए वीडियो बना रहा हूँ, आज 5 मई है, तो मैं लगभग बात करूँ आपके पास 12 से 13 दिन का समय बचा है। अब कुछ स्टूडेंट तो सोच रहे हैं कि 12 से 13 दिन में क्या हो सकता है। मैं आपको बता दूं, ये 12 से 13 दिन ही आपका सिलेक्शन तय कर देंगे। इन 12 से 13 दिनों में आप अच्छी रणनीति से चलोगे, अच्छे से सब कुछ मैनेज करते हुए चलोगे, आप सिलेक्शन ले जाओगे। इस भर्ती में आपका सिलेक्शन, श्योर सिलेक्शन, पक्का सिलेक्शन आपका हो जाएगा। बस कुछ चीज़ों का आपको ध्यान रखना पड़ेगा, जो अंतिम समय में ध्यान रखना, जो अंतिम समय में खेल गया वो असली योद्धा होता है और वो ज़रूर जीत जाता है, जीत उसकी पक्की होती है। तो ये जीत करने के लिए आपको, जीतने के लिए आपको अंतिम ये जो 12 से 13 दिन आपके पास बचे हैं उसमें अच्छी रणनीति से आपको चलना पड़ेगा। पक्का श्योर सिलेक्शन आपका हो जाएगा। जो मैं आपको बोल रहा हूँ श्योर सिलेक्शन हो जाएगा। जो मैंने बता दिया 12 से 13 दिन में आपको ये करना, आपने कर लिया, ये SYSTEM ASSISTANT 2024 आपकी नौकरी पक्की है। अब आपको करना क्या है, 18 मई का आपको एग्जाम है, 5 मई आज मैं आपके लिए क्लास बना रहा हूं। आपके टाइपिंग का टेस्ट है और EFFICIENCY का टेस्ट है। EFFICIENCY में भी आपके एम एस वर्ड भी आएगा और एक्सेल भी आएगा। और टाइपिंग में आपके बात करें तो टाइपिंग में हिंदी इंग्लिश दोनों की टाइपिंग आएगी। देखो बाकी के एग्जाम को आप भूल जाओ कि जहाँ पे आपके 15 20 25 की स्पीड आती है और आप पास हो गए, पूरे में से पूरे नंबर आ गए। यहाँ पर वो बात नहीं है, यहाँ पे ऐसे नहीं है कि आपके 20-25 में पूरे नंबर आ गए। पूरे नंबर के लिए आपको अच्छी खासी स्पीड चाहिए। अब अंतिम समय में क्या करना है वो चीज़ अच्छे से समझ लेना। आपने इतने दिनों तक कुछ भी किया होगा, कहाँ भी टाइपिंग आपने की होगी। लास्ट जो आपके पास समय बचा है, अपने नज़दीक में जो भी टाइपिंग क्लासेज आपके पड़ती है, पूरे राजस्थान में आप कहाँ से भी बिलोंग करते हो, आपके आसपास में कोई भी टाइपिंग क्लासेज है, अंतिम समय के लिए आप क्लास ज़रूर ज्वाइन कर लें और जितना ज़्यादा हो सके समय आप दें। जैसे मैं आपको मेरा ही बता दूं, अगर आप डेनिल टाइपिंग क्लासेज ज्वाइन करते हो, आप गूगल मैप पे डालोगे डेनिल टाइपिंग क्लासेज, आपको लोकेशन बता देगा। ज्वाइन करते हो, अंतिम समय में ज्वाइन करते हो, आपके पूरे दिन क्लास चलती है, पूरे दिन टाइपिंग क्लासेज आपके चालू रहती है। सुबह छः बजे से शुरू हो जाएगी, सुबह छः से बारह बजे तक कर सकते हो आप, फिर शाम को वापस तीन से सात, मतलब पूरे दिन में लगभग दस घंटे आप टाइपिंग करो। सीधा साधा बता रहा हूँ, पूरे दिन में दस घंटे आपको टाइपिंग करनी है। जैसे मेरे पास आते हो सुबह छः बजे से लेकर बारह बजे तक करो, फिर शाम को चार तीन से सात आप वापस करो, लगभग दस घंटे आपको टाइपिंग करनी है।
अब टाइपिंग में आप जब टाइपिंग क्लास ज्वाइन करोगे, एक माहौल का अलग ही आपके फ़र्क पड़ जाएगा। जब इस माहौल में आओगे, सब बच्चों के साथ टाइपिंग करोगे, अपने खुद में एक इस तरह से एक भावना आएगी कि यार मेरे को आगे निकलना है, इससे आगे निकलना है, सबसे आगे निकलना है, स्पीड बढ़ानी है, तब वो अपने आप आपकी स्पीड और इंक्रीज हो जाएगी। जो अगर आपकी अभी स्पीड 20 की है, ये लास्ट के दिनों में मेहनत कर लोगे, डबल स्पीड आपकी हो जाएगी। किसी के जैसे 40 पे आके रुक गई, वो 50-60 तक पहुंच जाएगा, क्योंकि अंतिम समय में रणनीति से आप चल लोगे, श्योर सिलेक्शन आप ले जाओगे। तो इस चीज़ पर गौर करना, अंतिम समय में आप जितना ज़्यादा हो सके आपको समय देना है। अब जैसे मैं आपको रोजाना, अब आपके पास ये 12-13 दिन बचे, टाइपिंग कराऊंगा, स्टूडेंट्स के कमेंट है कि सर कितनी फीस है, केवल हज़ार रुपये आपकी फीस है, जिसमें पूरे दिन भर आपकी टाइपिंग चलेगी। अब जो मैंने आपको टाइपिंग का टाइम बता दिया, बीच में जो आपके समय बच गया उसमें आप एफिशिएंसी करो, एम एस वर्ड और एक्सेल करो। देखो एफिशिएंसी का ये मतलब बिल्कुल भी नहीं होता कि आपको आता है, ये मतलब नहीं होता एफिशिएंसी का। आप एग्जाम दोगे तब और इसको अच्छे से समझोगे आप। एफिशिएंसी का मतलब ये होता है कि आपको कितना जल्दी आता है, कितने सेकंडों में आप इस सवाल का आंसर दे सकते हो, ये एफिशिएंसी का मतलब होता है। टाइम मैनेजमेंट बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। आपका जो टाइम है उसको आप कैसे मैनेज करते हो, उसको कैसे आप कवर करते हो, ये बड़ा ज़रूरी है। जैसे कोई भी आपसे सवाल पूछ लिया, कट कॉपी पेस्ट कुछ भी आ गया, हर कोई कट कॉपी पेस्ट कर सकता है। आपके एग्जाम में भी कट कॉपी पेस्ट के भी क्वेश्चन आएंगे, लेकिन ये ज़रूरी है कि आप वो कट कॉपी पेस्ट कितने समय में कर देते हो, आपने समय कितना लिया है, इसलिए आपको एफिशिएंसी अच्छे से सीखनी ज़रूरी होती है। अभी आपके Denil Classes की ऐप पर जो एफिशिएंसी की क्लासेज है उसमें 50% डिस्काउंट चला दिया गया है, जहां आपको एम एस वर्ड की क्लासेज भी मिलेंगी, एफिशिएंसी में एक्सेल की क्लासेज भी आपको मिल जाएंगी। तो उस कोर्स पे आपको जो 999 का कोर्स था, अभी केवल आपको 499 में डिस्काउंट में मिल जाएगा। आप ऑनलाइन कोर्स भी आप वहां से परचेज कर सकते हो, कंप्लीट क्लास आप वहां पर एफिशिएंसी की देख सकते हो, किस तरह के आपसे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं वो सारा सब कुछ बताया गया है। तो अब अंतिम समय में आपको लगभग 10 घंटे तो आपको टाइपिंग को देने ही देने हैं। टाइपिंग में बेसिक्स नॉर्मली स्टूडेंट्स के क्या-क्या दिक्कतें आती हैं? सबसे बड़ी दिक्कत स्पीड नहीं बढ़ रही, स्पीड नहीं बढ़ रही। एक दो घंटे टाइपिंग करोगे कैसे स्पीड बढ़ेगी? किसी की नहीं बढ़ती है। समय दोगे तो बढ़ेगी। स्पीड बढ़ने का एक कारण ये भी होता है कि कंपटीशन वाला जब माहौल बनता है तब स्पीड बढ़ती है। इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ अंतिम समय में आप नज़दीक का कोई भी टाइपिंग क्लास ज्वाइन करो ताकि आपकी स्पीड इंक्रीज हो। जब आप सबके साथ टाइपिंग करोगे अपने आप हाथ तेज चलेंगे कि यार मैं नहीं करूंगा तो ये करेगा, ये सिलेक्शन ले जाएगा, ये क्यों लेके जाए सिलेक्शन, मैं लेके जाऊंगा। इस तरह जब आप रखोगे तब अपने आप स्पीड आपकी इंक्रीज होगी। और आपको तो हिंदी इंग्लिश दोनों को ही टाइम देना है।
दोनों को ही आपको टाइम टाइम देना पड़ेगा। जैसे जब मैं भी टाइपिंग करवाता हूँ तो सभी बच्चों को एक साथ टाइपिंग, एक साथ कोई एक्सरसाइज लगवाता हूँ, एक साथ सारे बच्चे करते हैं। उसका फ़ायदा क्या होता है, कंपटीशन वाला माहौल बन जाता है, एक माहौल क्रिएट होता है। तो इसलिए आपको ज़रूरी है कि आप नज़दीक में कोई भी टाइपिंग क्लास ज्वाइन करो, एफिशिएंसी पर भी ध्यान दो, सिलेक्शन आप ले जाओगे। अंतिम समय में जितनी मेहनत कर ली, जितनी टाइपिंग कर ली, जितना एफिशिएंसी को टाइम दे दिया, सिलेक्शन आपका पक्का है। SYSTEM ASSISTANT की जॉब शानदार जॉब है, शानदार नौकरी है, 2800 ग्रेड पे शानदार अच्छी खासी ये जॉब है। तो इसलिए अंतिम समय आपके पास वापस बता देता हूँ, ढंग से अच्छे से मेहनत करो। टाइपिंग में जितना ज़्यादा, आज तक आपने टाइपिंग में कितना टाइम दिया है नहीं दिया, उसको आप साइड में रखो। अंतिम समय में 10 घंटे देने हैं, देने हैं तो देने ही हैं, रेगुलर आपको देने हैं, चाहे आपको फ़ोन बंद करना पड़ जाए। ये जो आपका अंतिम समय है 10 घंटे टाइपिंग को देने हैं और बाकी के समय एफिशिएंसी को देने हैं। ये आप चीज़ गांठ बांध लो, लास्ट समय में मेहनत कर लोगे, सिलेक्शन आप ले जाओगे, 100% सिलेक्शन आप ले जाओगे, मैं आपको बता रहा हूँ। बस ये मत सोचना मेरी तो 10 की स्पीड आ रही है, 20 की स्पीड आ रही है, 30 की स्पीड आ रही है। देखो, जो पहले ही हार गया उसकी तो हार निश्चित ही है, और जो डट गया कि हाँ कोई दिक्कत नहीं है, 10 की है तो ये 50 की भी होगी, 20 और स्पीड बढ़ेगी, पूरी मेहनत करूंगा, दिन रात एक करूंगा, सिलेक्शन लेकर जाऊंगा। अंतिम समय में जो कॉन्फिडेंस से खेल गया उसका सिलेक्शन पक्का है। और जिस दिन आप पेपर देकर आओगे, मेरी बातों को समझ गए, गौर कर लिया, जिस दिन पेपर देकर आओगे उस दिन आपके समझ में आ जाएगी कि मैंने आपको ये क्यों बोला था, ये आपके उस दिन अच्छे से ढंग से समझ में आ जाएगी। तो अंतिम समय में अच्छे से मेहनत कर लो, सिलेक्शन ले जाओगे, दिन रात एक करो, यहाँ नौकरी पक्की हो जाएगी। एक रास्ता पार किया है, दूसरा भी आपका पार हो जाएगा। वीडियो को जितना ज़्यादा हो सके आप शेयर जरूर करें। Denil Classes पे नए हो चैनल को भी आप सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद।